हेलो एगववन वेल्कम टू माय अटब चैनल बैंकोपीडिया आज का जो मशीन इंपूट आउट्पूट यहां पर हम क्वेश्चन सॉल करने वाले हैं यह आपका कोई प्रेवर्ट का में इसे इसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं जब भी आपको भी में इसका दिलाते हैं तब ऐसे क्वेश्चन की अगर आप सबसे पर नंबर है और साथ में वर्ड थो तो इंपुट तो हमको समझ में आगे, वर्ड और नंबर है, उसके लाओ और कुछ भी नहीं है, step 1 में अगर हम देखे, तो step 1 समझने के लिए हमको input से compare करना पड़ता है, अगर input से compare करूँ तो यहाँ पर changes क्या दिख रहा है, तो एक left side में मुझे then दिख रहा है, और right side अगर आप देखें, तो 20 को shift कर दिया, और किसको लेकिया है, 21 को, फिर third step में देखें, तो then को fix किया है, night को fix किया, और किसको लेकिया है, strong को, और इधर 20 को shift किया, 21 को shift किया, और किसको लेकिया है, 40 को, मतलब एक चीज़ समझ में आ गया, कि जब मैं left side की बात करूँगा, ठीक है, left की, तो left में किसको ले रहा है, तो वो है words, और words को कैसे arrange कर रहा है, अभी तक हमको ये चीज़ समझ नहीं आया है, क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखें, अगर यहाँ पर हम देखें कि words को कैसे arrange की है, तो हमको उसके लिए बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर देखनी पड़ेगी, इसको चेक करने के लिए, अगर मैं numbers की बात करूँ, अगर यहाँ पर total कितने steps हैं, 7 steps है, अगर यहाँ पर step number 5 तक का देखूँ, तो यहाँ पर words और numbers दोनों दिख रहे हैं मुझे, बड़ जैसे ही मैं 6th step जाओंगा, तो यहाँ पर सारे की सारे क्या होगा है, numbers तो 6 और 7 जो step है, इसको हमको बात में समझना होगा, पहले हमको यहाँ पर 5 step तक का process अच्छे से समझना होगा, तो left में words हो रहा है, और यहाँ पर क्या हो रहा है, तो यहाँ पर हो रहा है, fixed arrangement, यहाँ पर जो भी arrangement हो रहा है, वो fixed है, जैसे अगर then को लेकिया है, तो इसको fix कर दिया, तो हर step में अगर आप 5 step देखे, तो then जो है, वो left side में पहला यहाँ पर element है, second step में knight को लेकिया है, और अब knight को जब लेकिया है, तो knight को fix कर दिया, और second element knight होगे, third step में strong को लेकिया है, और third element sub में यहाँ पर fix क्या होगे है, strong, fourth में olive को लेकिया है, उसको भी fix कर दिया, और fifth में लेकिया है, high, clear, और अगर मैं right side की बात करूँ, तो right side में क्या लेकिया ह यहां पर क्या arrangement है, पहले लिखे है 20, फ्र न बे 20 को 20 को 50 लेकिया है, फूर्थ में 21, 40 यह सब को 54 लेकिया है, लास्ट में 75 लेकिया है, तो नंबर मुझे यहां पर क्या हो रहा है, तो वह है shifting, एक चिस समझ में आ गया, जो left side में words को लेके जा रहा है और सिर्फिक्टि कर रहा है और एक बार स्मझें आ गया होगा आप यहां पर अगर नंबरस को देखें तो एक बार में समझ में कुप में नापिर सबसे छोटा फिर उससे बड़ा वालस सबसे बढ़ा 75 वर्ट गलेते हैं यह बोडश की से arrange है तो अब words को समझने के लिए हमको यहाँ पर बहुत सारी बाते यहाँ पर हमको पता होना चाहिए और दूसरी चीज कैसे यहाँ पर हम words के यहाँ पर arrangement निकाले तो उसके लिए यहाँ पर आपको क्या-क्या करना होगा तो वह सारी चीज़े भी आपको पता होना चाहिए अगर मैं यहाँ पर words की बात करो तो words को कैसे arrange के जाता है यह तो first letter से arrange के जाता है first letter में ascending, descending अब इसको check कर लेते कि first letter से ascending, descending यहाँ पर है तो अगर आप देखे तो पहले T है, then N है then S है, then O है, then H है आपको numbers पता होना चाहिए letters के numbers पता होना चाहिए तब जाके आप जल्दी इस चीज़ को point कर पाएंगे, कि first letter से है कि last letter से है, कि आपर string length से है, कि first and last letter को add कर के किया गया है, कि second letter से, यह सारी चीज़े आपको तब पता चलेंगी, जब आपको letters के numbers अच्छे से आपको याद होना चाहिए, जैसे T की बाद करूँ, तो first letter से अगर देखें, कि first letter से अरेंगे, तो T जो है 20, फिर उसके बाद N को लेकिया है, N का number 14, then S को लेकिया है, तो S का number 19, then G को लेकिया है, G का number 7, olive को लेकिया है, ठीक है, sorry, strong के बाद olive लेकिया है, तो O का number कितना है, तो हो है 15, तो 19 के बाद यहाँ पर आएगा, 15, ठीक है, फिर यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, high, तो high का number में H, H का number हो गया, 8, अब ना ही मुझे ascending दीख रहा है, ना ही descending दीख रहा है, तो यह first letter से तो arrange नहीं हुआ है, जो मेरा word है, वो first letter से तो arrange नहीं हुआ है, अब देखते हैं second, second चीज में आपको check करना है last letter, यह सारी तरीके आपको पता होना चीए, कि आपको कैसे कैसे यहाँ पर find करना है, सबसे पहले first letter देखो, फिर last letter देखो, then string length देखेंगे, उससे भी नहीं होगा, तो first and last letter को add करके देखेंगे, उससे भी नहीं होगा, तो यहाँ पर हम second letter सबका check करेंगे, यह सारी check करने का तरीके होते हैं, देखें, मैं यहाँ पर आपको direct यह भी बता सकता हूँ, कि यहाँ पर हुआ क्या है, तब आपको यह समझ में आएगा, कि यहाँ पर क्या क्या process यहाँ पर होता है, चले, last letter से अगर मैं देखूंगे, arrangement last letter से है, then में n जो है, उसका number होता है 14, nights तो s का number होता है 19, then strong तो g का number होता है 7, then olive e का number होता है 5, then high h का number होता है 1, अगर आप ध्यान से देखें, तो यह मुझे last letter से भी नहीं दीख रहा है, clear, अब last letter से नहीं दीख रहा है, तो third चीज में क्या करूंगा, string length, string length आपको बताया था, string length होता है number of letters in a word, clear, तो then में कितने लेहाँ पर, अगर आप देखें कितने letters हो, then में 4 है, then nights की बात करें तो 6 है, then strong की बात करें तो 6 है, olive की बात करें तो 5 है, और high की बात करें तो 4 है, तो string length से भी यहाँ पर मुझे arrangement नहीं दीख रहा है, clear, तो यहाँ पर आपका string length से भी arrangement नहीं है, first letter से भी arrangement नहीं है, last letter से भी arrangement नहीं है, तो अब इनसे नहीं है तो अब हम क्या चेक करेंगे तो वो है आपका first letter और last letter का addition first letter अब last letter का addition करके देख लेते हैं तो देखो अगर मैं यहाँ पर बात करूँ then करूँ clear तो then में first letter है D और last letter है N तो D का number होता है 20 और N का number होता है 14 टोटल कितना होगे 34 ठीक है यही पर अगर night की बात करूँ तो night में first letter है N और last letter है S N का number है 14 S का number है 19 टोटल होगे आपका 33 strong की बात करें तो S का number होगे आपका 19 ठीक है और G का number होगे आपका 7 तो 19 और 7 कितना होगे तो टोटल होगे आपका 26 ठीक है फिर बात करेंगे ओलीव का ओलीव में अगर हम देखें तो O का नमबर होता है 15 और E का नमबर होता है 5 तो यह टोटल होगे 20 और हाई की बात करें तो अगर आप ध्यान से देखें तो सबसे पहले जब हम लिखें तो दैन का नमबर कितना है 34 यहाँ पर लिख लेते हैं फिर नाइट्स का 33, उसके पार यहाँ पर आपके पास strong था, उसका number कितना है, 26, then यहाँ पर आपके पास olive था, जिसका number है 20, और last में high है, जिसका number 60, तो अगर आप first letter और last letter को add करके देखें, तब हमको समझ में आ रहे हैं, कि यहाँ पर last letter को add किया है, और उसको arrange कैसे किया है, तो वह है descending order, तो words को कैसे arrange किया है, तो words को arrange किया है, यहाँ पर descending order में, यहाँ पर निख लेते हैं, यहाँ पर देखिए, input के नीचे last में देखिए, words को कैसे arrange किया है, तो वह है descending order, और कैसे descending order में, तो sum of first and last letter, तो first letter और last letter को add करके उसको कैसे arrange किया है, descending order, यह एक चीस समझ में और दूसरा जो right side में numbers को लिए था उसको shifting कर रहा था और कैसे यहां पर arrange किया तो यहां पर अमने लिखा था उसको increasing order में तो 5 steps मुझे समझ में आ गए अब 6th and 7th step यहां पर समझना होगा 6th step की बात करें तो दीए यहां पर 6th step में देखो तो 09 के बाद यहां पर 20 है यहां पर कुछ भी चेंज नहीं हुआ है बस यह जो words दिख रहे हैं उसके जगा आप numbers लिखा हुआ है यह numbers कैसे आते हैं देखें यह numbers जो है यह तो string लेंड लिख दिया जाता है जैसे them का 4 है, 9 का 6 है, strong का 6 है बट यहां पर हमको नहीं दिख रहा है यहां पर हमको 28, 9, 12, 9 फर्स्ट लेके देखो तो अगर t की बात करें तो t का number है 20 यहां पर क्या है 8, night की बात करें तो n का number कितना होता है 14 यहां पर क्या है 9, तो first letter नहीं है तो last check किये तो यहां पर last भी नहीं है क्योगि then में last letter n है, n का number 14, यह भी नहीं है, अगर आप ध्यान से देखें तो दो पर nine यूसमें एक तो यहाँ पर night के नीचे और एक यहाँ पर high के जगह यहाँ पर यह भी nine है अगर आप द्यान से देखें इसी सज़ाँ यहाँ पर यहाँ पर यह वाला 12 के ज़्श्चपाद वाला भी nine है और एक nights के लिए है और एक high के लिए, अगर इन दोनों में common ढूंदो, तो मुझे common i दिख रहा है, दोनों में i दिख रहा है, और i का number क्या होता है, तो i का number होता है 9, तो अब इसको check करने के लिए कि क्या सब के लिए second letter है, क्योंकि high और night दोनों में क्या है, second letter है i, तो अगर then की बात करें, तो then में second letter क्या है, h, और h का number क्या है, 8, तो यह 8 दिख रहा है नुझे, ठीके, nights में i का number 9 था, तो यह 9 दिख रहा है strong में t है, t का number होता है 20, clear second letter देख रहा है सब का, olive में second letter क्या है, l और l का number कितना है, 12 और high में i, i का number है, 9 हर एक word का arrangement के बाद second letter का यहाँ पर सीधा number लिख दिया है अब यह numbers वगएरे, यह सारी चीज़े आपको within a second पता कर लेना है कि यह numbers कैसे आएं, कैसे check करेंगे, first letter देख लो नहीं है, तो last letter देख लो नहीं है, तो first letter last letter, second letter, third letter आपको यह सब चीज़ चेक करना पड़ेगा और यह सारी चीज़े के लिए यहाँ पर time नहीं लगेगा जब आपको बार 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 वोगों alphabets के numbers यात होंगे चले, step number 7 की बात करें, तो यहाँ पर कुछ भी नहीं किया है, सीधा descending order में arrange कर लिया है, सबसे पहले 75, then 54, then 40, then 21, then 20, 20, 12, 9, 9, और 8, तो यहाँ पर क्या किया है, तो वह है descending order, तो अब समझने आ गया है, कि 5 steps तर words और numbers को arrange किया, words को यहाँ पर fixed arrangement किया है और letters जो numbers है, उसको यहाँ पर आपका shifting किया है और numbers जो है, उसको increasing order में arrange किया है, और shift करते जा रहा है, और जो भी यहाँ पर हमारे पास words है, उसको क्या किया है, तो first और last, कोई भी सब word है, उसका first letter और last letter के यहाँ पर sum किया है, और उसको descending order में arrange कर दे, जो सबसे बड़ा number है, उसको पहले लिख लिए, जो सबसे छोटा है, उसको last में, और 6 और 7th step में क्या हुआ है, तो 6th step जो है, वो आपका सारे ही words के second letter है, और बाकी यहाँ पर 7th step में क्या किया है, तो वो है descending order में arrange कर दिए, अब इसके बाद आपके पास यह input है, इसको हमको solve करना पड़ेगा, इसको आप rough sheet में लिखेंगे, और direct यहाँ पर हम numbering करेंगे, चल देखते है input, अब input यहाँ पर है, अब आपको करना क्या है, तो वो है सिर्फ numbering, हमको पता है कि words जो होंगे, जो भी words हमारे होंगे, वो कैसे होंगे, जो भी word होगा, उसका first letter और last letter, इन दोनों हमको add करके, कैसे arrange करना है, descending order, और जो numbers होंगे, वो direct यहाँ पर कैसे arrange होगा, तो वो है ascending order, और यह सारी चीज़े shifting में जाएगी, clear, और यह सारी चीज़े fix होते जाएंगे, यह हमको पता चल गया, तो first step क्या होना चीए, तो left side में पहला यहाँ पर word होगा, तो अब हमको कैसे find करेंगे, तो word जो है first and last, तो हमको क्या करना पड़ेगा, जल्दी से आप क्या एक थाम कर लेंगे, कि जितने भी आपके पास words हैं, उसके first और last letter के numbers को add करके आपर एक number आप निकालेंगे, first ही बात करूं, तो f plus first में last letter है t, f का number 6, t का 20, total होगे 26, वैसे अगर trick की बात करूं, तो t first है, k last है, t का 20, k का 11, यह होगे 31, clear, वैसे draft की बात करूं, d first है, t last है, 4 plus 20 होगे 24, वैसे अगर need की बात करूं, तो n first है, d last है, n होता है 14, d होता है, 4 total होगे 18, और railway की बात कर, तो r first में है, और y last में है, r का होता है 18, y का होता है 25, total अगर आप करेंगे, तो यह आ जागा 43, clear, अब यहाँ पर हमको क्या करना है, जो सबसे बड़ा, यहाँ पर number आया होगा, उस word को, उस वाले word को पहला है है, आपर हमको numbering देना है, सबसे बड़ा क्या दिख रहे है, हमको 43, तो यह जो railway का है 43, तो यह हो गया मेरा l1, और right side के बात करूँगा, तो right side के आएगा आपका, तो वो है number सबसे छोटा, ascending order में आरेंज करना है, तो यह हो जाएगा आपका 15, तो यह हो जाएगा r1, अब railway के बाद क्या आएगा, तो वो है आपका, जो सबसे बड़ा दिख रहा है, वो है 31, मतलब T के मतलब trick, तो यह हो जाएगा हमारा l2, और r2 क्या हो जाएगा, तो 15 के बाद सबसे छोटा होगा, तो वो कौन से दिख रहा है, 25, तो यह हो गया r2, then यहाँ पर हम बात करेंगे l 3 का, तो दिखो 31 के बाद जो सबसे बड़ा दिख रहा हो क्या है, 26, मतलब F, F और first, तो यह हो गया हमारा l3, और r3, 25 के बाद यहाँ पर जो छोटा दिख रहा हो है, 30, तो यह हो जाएगा r3, फोर्थ क्या होगा है यहाँ पर, अच्छा यह चीज आपको समझ में आ रहा है 15 मतलब r1, तो यह l1 railway होगा और इधर last में क्या होगा, 15, अगर step number 2 की बात करें, तो l1 तो fix है, l2 आ जाएगा, but अगर हम last की बात करें, तो r1 shift हो जाएगा, और इसके जाएगा क्या आ जाएगा, r2, और बाकी सारी चीज़े as it's, clear, third step अगर आप लिखेंगे, तो आपका l1 fix, l2 fix, l3 fix हो जाएगा, बाकी सारी चीज़े as it's होगी, जो यहाँ पर elements बज गए होगे, और यहाँ पर r1 shift होगा, r2 भी shift होगा, और क्या जाएगा, r3, अगर हम step number 4 की बात करें, तो step number 4, अब l4 क्या होगा हमारा, तो देखो, trick, sorry, first तक हो गया, l3, अब l4 की बात करें, तो 26 के बात, जो बचा है, 24, मतलब d, d4 drop, तो यह हो जाएगा, आपका l4, और r4 क्या होगा, right side, तो 30 की बात, जो सबसे छोटा number दिख रहा होगा, 65, तो यह हो जाएगा, आपका r4, अगर step number 4 की बात करूं, तो यह l1 fix रहेगा, l आपकी सारी चीज़े, तो बची क्या क्या होगा, तो देखो, सिर्फ बचा क्या है, need और 80, तो need और 80 दोनों बचा है, और इधर क्या होगा, तो r1 होगा, then r2, r3, और r4, यह सारी चीज़े सिर्फ होगा, और यह सारी fixed है, ठीक है, step number 5 की बात करें, तो अब किसको ले होगा, इसलिए fifth step तो हमको perform करना ही पड़ेगा, clear, जब भी shifting होता है, तो जितने यहां पर कितने, अगर numbers देखें, shifting हो रहा है, numbers total 5 है, मतलब आपको इतना पता है, कि 5 step तो लगेंगे ही, यह आप मान के चलिए, clear, auto arrangement अब नहीं होगा, shifting में auto arrangement नहीं होता है, जब भी आपके पास fixed वाले, दोनों साइड अगर fixed हो रहे है, तो auto arrangement हो सकता, chances है, बट कहीं पर भी आपके पास shifting वाले है, यहां पर questions आते है, तो shifting जब भी होगा, तो auto arrangement नहीं होगा, तो 80 को लेके आना पड़ेगा, तो 80 जो होगा हमारा R5 हो जाएगा, तो यह हो गया, L1, L2, L3, L4, अब need जो हो L5 हो जाएगा, और यहां पर 80 जा चुका है, मतलब R5 बन चुका है, तो यहां पर क्या होगा, R1, R2, R3, R4, R5, तो 5 step लग गया, क्यों सिप्टिंग वाला था, अब step number 6 और step number 7 क्या होगा हमारा, अब step 6 और 7 आपको लिखना ही पड़ेगा, step 6 और 7 यहां पर हमको लिखना ही पड़ेगा, यह जो L1 है, तो L1 कौन से है भई, अगर अध्यान से देखो, तो वह है railway, और railway में आपका second letter क्या है, A, तो मतलब यह क्या हो जाएगा, 0, 1, अगर हम L2 की बात करें, तो L2 क्या है, ट्रिक, और यहां पर second letter क्या है, तो हो है R, R का number होता है, 18, L3 की बात करें, L3 क्या है, first, first में second letter क्या है, I, I का number होता है, 9, तो 09, L4 की बात करें, तो L4 है draft, draft में R का number कितना है, 18, तो यह हो जाएगा, 18, ठीक है, और last क्या बज़िए आपका, L5, L5 मनतर need, और E जो है, उसक 25, then R3 30, then R4 65, then R5 80, यह मेरा six step है, अब बस इसी को अगर मैं यहां पर क्या कर दूँगा, descending order में arrange कर दूँगा, तो यह हो जाएगा हमारा last step, तो यहां पर सबसे पहले क्या आएगा, 80, then 65, then आ जाएगा, 30, यहां पर अब क्या आएगा, देखो, 30 के बाद, यहां पर हमारे पास 25 है, तो 25 निक लेते हैं, उसके बाद क्या है, 15, यहां पर क्या है, 05, और यहां पर 18 है, 9 है, 18 है, 1 है, तो अब क्या हैगा, 25 के बाद, तो वह है 18, फिर क्या हैगा, तो वह है 18, फिर क्या हैगा, तो वह है 15, then क्या हैगा, तो वह है 09, then क्या हैगा, 05, then हैगा 01, तो य यह था हमारे step number 7, तो अब देखो हमारे steps जो है वो तयार हो चुके हैं, अब यहाँ पर हमारे पास 5 questions होंगे, जिसके यहाँ पर हमको answers देने होंगे, चलिए देखते हैं सबसे पहला question, सबसे पहला question है, what is the sum of first four numbers from the left and last step, last step में आपको starting के 4 numbers का sum बताना है, ठीक है वे, चलिए यहाँ पर हमारे पास last step है, last step में हमको 4, 80, 65, 30 और 25 को add करके हैं आपको answer देने, तो 80 plus 65 plus 30 plus 25 जो आप करेंगे तो कितना हो जाएगा, देखे, 80 में 0, 65 में 5, फिर 0, फिर 5 यह होगे 10, carry over 1, तो 2 plus 1, 3, 3, 3, 6, 6, 6, 12, 12 और 8, यहाँ पर हो गया 20, यह हो जाएगा 200, जब आप इसको add करोगे तो total कितना होगे 200, तो हमारा option क्या जाएगा, तो यहाँ पर 200 किसम है, तो है option C, तो हमारा answer आएगा C, 200, clear, second यहाँ पर हम question देखते हैं, which element is second to the left of third element from right hand in step 4, इसका यह मतलब हुआ, जब भी, यहाँ पर देखो, अगर आपने ranking पढ़ा है, अच्छे से, तो आप इसको कैसे यहाँ पर हमको answer निकालें, यह ध्याँ से दिखिए, second to the left of third element from right hand बोला है, देखें, जब यहाँ पर बात हो रहा है, left का, ठीक है, और यहाँ पर constant से दिया right hand से, तो जब भी right hand से left जाना है हमको, तो यहाँ पर add होता है, कैसे, अगर मैं बोलूँगा, एक person है, A, B, C, D, E, F, G, इतने हैं, मैं बोलूँगा, कि यह मेरा step number 4 है, माल लेते हैं, ठीक है, अब यहाँ पर बोला है, which element is second to the left of third element from right hand, तो right hand से third element पहले point करना होगा, जब भी ऐसे questions आते हैं, पीछे से यहाँ पर read क्या करो, third element from the right hand, और उसका second left जाना है, ठीक है, third element from right hand, तो first G होगा, second यहाँ पर F होगा, और third क्या हो जाएगा, तो होगा E, यह हमारा right hand से third element हुआ, और इसके second left जाना है, तो इसका second left क्या होगा, तो first left यहाँ पर D होगा, और second left क्या होगा, C, यह right hand है, और right hand है यह, और यह हो जाएगा left है, ठीक है, अब right hand से हमको left जब जाना है, तो यहाँ पर add होगा, और right से right जाना है, तो subtract होगा, left से आपको right जाना है तो add होगा और left से left जाना है तो minus होगा यह हमेशा याद रखेंगे यहाँ पर हमको बोला है third element from right hand उसका second to the left second to the left of third element मतलब यहाँ पर right side से हमको क्या find करना है तो देखो 3 third element और second to the left मतलब 3 plus 2 कितना हो जागा 5 मतलब right hand से आपको 5 element find करना है अगर आप यहाँ पर देखें तो first element g second f third e और इसका second left मतलब d then c तो right side से पांच वा element आपको यहाँ पर find करना है यही चीज होता है अब कौन से step में बोला है तो step number four step number four अगर हम देखें तो यहाँ पर ध्यान रखेंगे right end से दिखना है step number four की बात करना है right side से आपको यह इतना पता होना चीज ही और पहले होगा right side में फिर r3 होगा then r2 होगा then r1 होगा यह मेरा क्या हो गया चार step ठीक है अब इसके बाद क्या बचा होगा तो अगर आप input देखें और यहाँ पर जो हमने step number four लिखा है उसको देखें तो step number four में हमको clear देख रहा है कि r4 है then r3 then r2 then r1 यह हमारा चार four from the right end हो गया और पांचवा element क्या होगा तो वो है 80 क्योंकि 80 ही ऐसा element है जो बचा होगा need और 80 दोनों बचे होंगे तो पांचवा जो है वो क्या होगा तो वो है 80 इसलिए answer जो है हमारा option जाएगा तो वो है option b 80 clear अगर आपको यहाँ पर बनाना पड़ता तो कुछ इस तरीके से बनता और इधर अगर देते तो अगर आपके पास जब भी ऐसे questions आएंगे तो आप एक एक चीज नहीं देखेंगे आप सीधा वस यह देखिए जाना है कि left and से राइट जाना है अगर यहाँ पर right and से left जाना है मतलब add कर दो 3 plus 2 5 मतलब right and से हमको 5 element find करना था वो कौन है 80 अगर आप यह चीज नहीं समझ पा रहे है मतलब आपका यहाँ पर ranking जो है आप अच्छे से नहीं पढ़ें ranking भी आपको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा सब एक दूसरे से connected होते हैं जब आप reasoning के questions solve करते हैं चले question number 3 देखते हैं question 3 बोला है which element is fourth to the right of second element from left end अब देखो fourth to the right of second element from left end left end की बाद किया है और किदर जाना है हमको right तो क्या हो जाएगा add हो जाएगा क्योंकि left से right जाना है और left end से फिर हम point कर लेंगे जो भी number आएगा तो left end कौन से element second second from the left end और उसका fourth right मतलब 2 plus 4 हो जाएगा 6 और कहां से तो है end कौन से left तो left end से हमको छटवा element यहाँ पर point करना है left end से sixth element कौन से step में step number 3 में कुछ इस तरीके से होगा अगर आप यहाँ पर देखें तो step number 3 हमारा क्या दिख रहा है यह दिख रहा है L1 L2 L3 और फिर बीच में क्या क्या होगा उसको हम देख लेते हैं सबसे पहले तो इसको रभ कर लेते हैं अब ध्यान से इस चीज़ को समझना कि मैं अगर step number 3 की बात लेके लिखें ऐसा हम एक्जाम में तो नहीं लिखेंगे तो एक्जाम में हमारे पास यह सारे steps नहीं होंगे तब हम क्या करेंगे तो पहले हो जाएगा L1 फिर L2 फिर L3 सिप left की बात कर रहा हम क्योंकि left से खटा element अब फाइंड करें यह तीनों तो arrange होंगे step 3 में अब क्या क्या बचा होगा देखो अगर input में देखें तो R1 जो है वो जा चुका होगा क्योंकि R1 इधर आ चुका होगा L3 भी यहां पर arrange हो चुका है ठीक है ट्रिक भी जा चुका है क्योंकि L2 है तो यहां पर arrange होगे then बात करेंगे R4 की तो वो 4th step जब होगा तब यहां पर 65 भटके जाएगा तो अभी क्या होगा 4th हो है 65 draft की बात करें तो यह भी L4 है मतलब 4 जब step होगा तब यह draft यहां से हटके L3 के बाद यहां पर दिखेगा तो मैं यहां पर क्या दिखेगा मुझे 65 के बाद draft उसके बाद बात करूं तो यह 25 जा चुका है क्योंकि R2 है second step perform हो चुका है R3 है 30 यह भी जा चुका होगा क्यों 3rd step की बात किये then बचा क्या need और यहां पर 6th element क्या हो जाएगा तो है need तो L1, L2, L3 है क्योंकि यहां पर perform हो चुक है इसलिए अपने place में आ चुके हैं clear arrange हो चुके है 65 azities होगा 4th step में हटेगा R2, R3 25 और 30 जा चुके हैं क्योंकि एक R2, R3 है और बचा क्या होगा तो है need clear और इसको अगर मैं 3rd step पूरा complete लिखना हो तो कुछ इस तरीके से होगा need के बाद आ जागे हां पर 80 और यहां पर होगा R1, R2, R3 यह हमारा step number 3 है अगर आप step 3 पूरा लिखेंगे तो कुछ इस तरीके से दिखे है और यहां पर 6 element हमको find करना था 6 element हमको find करना था step 3 में left hand से तो हो क्या हो जाएगा need इसलिए option जो जाएगा हो हमारा हो जाएगा option b need चले question number 4 देखते है How many numbers are there in step 6 which are smaller than 50 step 6 में हमको बताना है कि कितने numbers हैं जो 50 से कम हैं बहुत simple सी बात है क्योंकि step 6 और 7 तो हम लिख के रख चुके है step 6 में 50 से कम पहला एक दिख रहा है मुझे 0 1 दूसरा 18 3rd 9 4th 18 then 0 5 5 हो गए 15 6 हो गए 25 7 हो गए 65 और 80 तो 50 से बढ़े तो total कितने दिख रहे है तो वह है 8 इसलिए अहां पर हमारा answer जाएगा 8 option कौन से जाएगा यह चार question थे इससे 5 questions पर definitely आपको मिलेंगे यहां पर हम सिर्फ 4 questions कर रहे हैं आपके पास एक और questions होगा जब आप exam में करेंगे तो ऐसे questions को आपको इसी तरीके से solve करना है अब इस question के लिए time अगर हम देखें कि इस question को हम कितने time में बना सकते हैं तो देखें एक चीज़ यह है कि यह जो process है और यह सब चीज़ के लिए आपको alphabets के numbers अच्छे से याद हुने चीज़ तब आपसे यहां पर असानी से एक question solve होगा असानी सा process समझ पाएंगे clear तो process समझने के लिए हमको 1.5 minutes से जादा नहीं देना है अगर उससे जादा time लग रहा है तो वो question को आप skip कर दें छोड़ दें लास्ट में solve करने जब आपके पास time होगा अगर exam में बैठे हैं और आपको यहां पर process नहीं समझ में आ रहा है तो आप 3-4 minutes तक सी process ही नहीं सम पर this field से आपको 1 minutes से जादा यहाँ पर time नहीं लगना चीए तो numbering के लिए आपके पास एक मैट होगा कि यह जो input है इसका number करने के लिए आपको एक मैट उससे जाधा time तो नहीं लगता है कभी भी numbering कलेंगे उससे जाधा time आपको नहीं लगे उसके बाद जब हम question के answer देते हैं जैसे 5 questions है तो 5 answers देने 30-30 second यहाँ पर ले लिजे तो यहाँ पर आपको 5 questions के लिए अगर आप देखें तो 30 second भी मैं जाधा हो रहा हूँ कुछ ऐसे भी questions मिलेगी जैसे अगर मैं बात करूँ यहाँ पर question number 4 की इस question के इस answer के लिए आपको 30 second थोड़ी नहीं लगेगा आप 10-15 second में आप आप answer देदेंगे कुछ ऐसे questions होंगे जिसके लिए थोड़ा time लगेगा तो overall machine input output जब आप mains के questions यहाँ पर बना रहे हैं mains के लिए तो 5 questions के लिए आप 5 minutes यहाँ पर दे सकते हैं तो 5 questions के लिए आप 5 minutes तक यहाँ पर दे सकते हैं अगर 30 second 40 second extra लगे तो भी आप यहाँ पर दे सकते हैं देखिए बहुत सारे videos हैं जिसमें बोलती है कि मैं 3 minutes में solve कर लेंगे 2 minutes में solve कर लेंगे actual में ऐसा नहीं है ठीकिए आग बंद करके भरोसा करना तो सबसे पहले आप बंद करिए कि ऐसा कुछ भी नहीं कि आप 3 minutes में बना लेंगे चार minutes में बना लेंगे जब IBPS SBI की बात करने क्लर के main से exam के तो वहाँ पर questions इतना असान होगा नहीं cut-off अगर आप देखें तो भई cut-off आप देखेंगे IBPS में कितना कम गया है clear बहुत सा गोव की अगर मैं बात करूं न गोव में जो प्लर कर रिजल्ट आया उसमें cut-off जो है 35 गया out of 100 ठीक है यहां पर अगर हम 36 गड़ की बात करें तो 36 गड़ में 43.63 गया out of 100 तो cut-off आप देख रहे हैं मतलब आपका किसी-किसी state में यहां पर आपके cut-off 200 में आपको 70 मार्क्स लाने हैं किसी में आपर 86-87 मार्क्स लाने हैं 200 की बात कर रहे हैं cut-off जो है बहुत कम जा रहा है पिछले साल के अगर तुलना में अगर इस साल देखें तो साल हर एक state का 5-8 marks कम आया है अगर यहां पर हम बात करेंगे out of 100 100 की अगर बात करें आउट of 100 तो 5-8 marks कम गया है मतलब 200 marks में आपके पास 10-16 marks इस बार cut-off जो है वो कम गया है तो मतलब level आप समझ सकते हैं बिल्कुल भी easy नहीं मिलेगा तो ऐसे questions आप 5-6 minutes भी लगाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है बट आपको यहां पर accuracy में ध्यान रखना है आपका कि जो भी questions से आपकर आप solve करना है वो properly solve हो आपका एक भी marks सिधर उदर ना हो और question जो है वो गलत solve ना करें क्योंकि अगर आप गलत solve करेंगे तो आपका minus marking होगा वो बिल्कुल भी यहां पर मेंस में तो बिल्कुल मार्किंग आपका नहीं होना चाहिए तो ऐसे questions के लिए आपको यहां पर 5-6 minutes आप दे सकते हैं ऐसे आपका नहीं questions solve करें जब आप मेंस लेवल की तैयारी कर रहे हैं तो मिलेंगे next video में thank you for watching my videos